हेलो दोस्तों आपने बहुती सांधार वीडियो पे किलिक कर दिया है दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी ख़बर ले कर आए हूँ बहुत अच्छी खुश ख़बर ले कर आए हूँ जो अभी अभी आपका RRB NTPC CBT1 31 दिसंबर का पहली सिफ्ट का पेपर हुए दोस्तों काफी आसान पेपर आगया है जैसा हमने उमीद किया था उससे भी जादा आसान पेपर आगया है अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो गैस 100% आप लोग सेलेक्शन की तरब पहुँच जाओगे अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो गैस जो भी सवाल मुझे बच्चों ने बताये है 100% रियल सवाल लेकर रहा हूँ जल्दी से सभी सवालों के उत्तर देख लो पटफ़ट चाएवा आपका जीके हो मैत हो, चाह रीजनिंग हो चैजनल इंटेलिजेंस हो सभी को गैस मैं आपको ट्रिक से कराने वाला हूँ एक-एक सवाल को जल्दी से देख लो एक-एक सवाल को अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया अगले सिफ्ट में यहाँ से आपके 10 से 15 सवाल आपके रिपीट करने वाले है तो गैस वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को लाइक करते वे जरूर चलना है ठीक है गैस वीडियो को लाइक करते वे जरूर चलेंगी एक-एक सवाल को देख लेते हैं फटटफट सारे सवाल 100% रियल सवाल है गैस तो दोस्तों अगर आप किसी भी गोवर्मेंट एक्जाम की तियारी कर रहे हो ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो चैनल का लाल कलर का बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे बैल आइकन को ओल कर लेंगे ताकि सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि सब्सक्राइब कर लेंगे एक्सप्रेस देख लेते हैं जगला सवाल क्या पूचा गया एक सवाल आपका ये भी पूचा गया वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे कब मनाया जाता है तो गाइस यह मना जाता है 21 मार्च को 21 मार्च आपका सही जवाब हो जाएगा देख लेते गाइस अगला सवाल एक सवाल आपका ये भी पूचा गया वर्ल्ड ट्यूबर क्लोसिस डे कब मनाया जाता है तो guys यह मना जाता है 24 March 24 March आपका सही जवाब हो जाएगा देख लेते हैं जगला सवाल एक सवाल आपका ये भी पूछा गया भारत में गन्य का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्या है तो guys इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा उत्तर परदेश आपके बहापर ओप्सन थे MP, UP और आपका बिहार तो guys एक ओप्सन था none of these तो आपको राइट आंसर मानना था UP UP सवाल का सही जवाब हो जाएगा देख लेते हैं जगला सवाल क्या पूछा गया एक सवाल आपका ये भी पूछा गया भारत में मुंग फली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है तो guys इसका है गुजराथ गुजराथ इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा guys 100% real सवाल लेकर आया हूँ बस आप लोग वीडियो को लाइक करना शेयर करना और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ठीक है guys सभी गोवर्मेंट एकजाम के ट्रिक के लिए एक सवाल आपका ये भी पूछा गया कुछी पूड़ी किस राज्य का नरत्य है कुछी पूड़ी किस राज्य का नरत्य है ये आंद्रपरदेश का नरत्य है जो की पार्ट किसका है तेलंगाना का ठीक है guys आगे बढ़ लेते है अगला सवाल देख लेते है एक सवाल आपका ये भी पूछा गया धमाल किस राज्य का नरत्य है धमाल किस राज्य का नरत्य है ये हरियान राज्य का एक डानस है देहख लेते गाज अगला सवाल क्या पूचा गया अगला सवाल भी देख लेते है टो गईज एक सवाल ये भी पूच्छा गया वहाए कुन सी सवा है जिसका अध्यक्स उस सदन का सदश से नहीं होता तो guys इसका नाम है राज्य सबा राज्य सबाब का करक्ट आंसर हो जाएगा देख लेते guys अगला सवाल एक सवाल आपका ये भी पूचा गया पूरे देश को कितने छेत्रे परिसदों में बाटा गया है तो guys ये बाटा गया है पांच छेत्रों में ठीक है guys अगला सवाल देख लेते है एक सवाल आपका करेंट अफेर का ये पूचा गया हाली में सहियुक्त राज्य अमेरिका ने भारत जापान और किस देश के परदान मंत्रियों को लीजन ओफ मेरिट के सम्मान से सम्मानित किया है तो guys कौन-कौन से देश है भारत जापान और ऑस्ट्रिलिया यही आपका करेंट अंसर हो जाएगा देख लेते guys अगला इंपोर्टेंट सवाल एक सवाल आपका ये भी पूचा गया भारत में परतिवर्स राष्ट्रा किसान दिवस्क आयोजन किस दिन किया जाता है तो guys यह किया जाता है 23 सितंबर को हर साल किया जाता है भारत में देख लेते guys अगला सवाल एक सवाल आपका ये भी पूचा गया कि इस भारतेंट ने दो बार ओसकर जीता है तो guys AR रह्मान ने दो बार आपका ओसकर अवार्ड जीता है देख लेते guys अगला सवाल अगर आपने थोड़ा सा भी करंट अफेर अच्छे से पढ़ा है definitely 100% आप लोग सेलेक्शन की करिब पोच जाओगे अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया आगे बढ़ लेते हैं guys तो guys ये सवाल आपका इतियास से पूचा गया ब्रहम समाज के संस्तापक कौन थे तो guys इनका नाम था राजा राम मोहन रोय देख लेते guys अगला सवाल एक सवाल आपका ये भी पूचा गया इराक के राश्टपती बरहम सोले ने हाली में किसे परधान मंतरी के रूप में नामित किया है तो guys इनका नाम है अधनान जूर्फी देख लेते guys अगला सवाल तो guys ये आपका रिजनिंग का सवाल है इसको मैं ट्रिक से बता रहा हूँ अगर आपने अभी ये वीडियो पूरा देख लिया आप लोग सेलेक्शन की तरह पोचने वाले हो ठीक है guys ये सवाल देखो जल्दी से यहाँ पर एक दियावाय है पांच दियावाय है ये स्रीज पूरी करनी है सतरह दियावाय और तितालिस दियावाय तो guys इसको क्या लिखा इन्हों ने इसका लोजिक में डिरेक्ट बता देता हूँ इन्होंने लिखा जीरो का क्यूब प्लस बन का स्क्वायर पांच को कैसे लिखा एक का क्यूब प्लस दो का स्क्वायर तो guys ये लोजिक काम करेगा 0 के बाद में 1 1 के बाद में क्या हैगा 2 2 का cube प्लस 3 का square ठीक है guys यह यहाँ पर लिख देंगे आगे 3 का cube प्लस क्या हैगा 4 का square ठीक है guys लेकिन जो हमारा answer आएगा यहाँ पर क्या हैगा 4 का cube प्लस 5 का square जब आप इसको soul करो के तो क्या हैगा 4 का cube क्या होता है 64 प्लस 5 का square 25 तो guys जब आप इसको soul करोगे एड़ करोगे 89 आएगा तो guys जो भी बच्चा यहाँ पर C option मार गया है उनका correct answer हो गया अगर आप इस सवाल को इस तरीके से करके आते हैं आपका right answer आता 89 तो guys जी सवाल को इस तरीके से आप soul कर सकते थे आगे देख लेते हैं अगला सवाल तो guys जी सवाल पूचा गया काफी आसान सवाल था इसको मैं trick से बताने जा रहा हूँ J का code 10 दिया गया है Jasmine का code 7 दिया गया है और आपसे estimate का code पूचा है तो guys क्या करेंगे Jasmine का code 7 दिया गया है तो क्या करेंगे सबी code को हम add कर देंगी सबी code को लिखकर ABCD वाले code को लिखकर add कर देंगे तो हम क्या ऐगा 71 आएगा फिर क्या करेंगी एकत्त को 71 में हमें 7 लाना है 7 और 1 की गुणा करेंगे तो साथ आ जाएगा यही लोजिक हम एस्टीमेट में लगाएंगी यही लोजिक हम एस्टीमेट में लगाएंगे तो क्या करेंगी सारे code को add करने पर क्या आइगा अठना है तो गैस क्या option में 18 है है सी option इस सवाल का right answer हो जाएगा अगर आब इस सवाल को इस तरहीज dben में अगर आब इस सवाल को इस तरीखे से करके आते हैं आपका right answer आ जाता noureticा me तु Kaz Enय ये सवाल अगे बढ़ लेते हैं तो guys 21 आदमी उसी खेत को कितने दिन में काटेंगे तो आपका लोजिक क्या लगेगा ये भी सवाल काफ़ी अच्छा पूचा गया था M1, D1 M2, D2 तो guys ये लोजिक लगाएंगे M1 क्या है? 18 गुणा D1 क्या है? 35 और M2 क्या है? 21 और D2 क्या है? ये हमें निकालना है तो guys जब इसको सोल करेंगे तो क्या आएगा? 7, 3, 21 7, 35 3 से भाग देंगे 3, 6, 18 जब इन दोनों की गुणा करेंगे 6, 5 की तो guys D2 की वैल्यू आएगे निकलके 30 तो guys 21 आदमी 30 दिन में इस खेत को अराम से काट देंगे D option जो बच्चे D option मार गया है उनका correct answer हो गया guys I hope दोस्तों इस सवाल आपके समझ में आ गया होगा आगे बढ़ लेते हैं अगला सवाल भी देख लेते हैं काफी आसान सवाल है ये सवाल करके जरूर जाना 18 और 7 की गुणा 315 है इसने कुछ न कुछ इसमें अपनी तरफ से add किया होगा है या गुणा किया होगा तो guys इसने गुणा किया 5 बटे 2 का मैं direct आपको लोजिक बता रहा हूँ इसने 5 बटे 2 का गुणा करेगा तो गुणा करने के बाद 2 नम 18 9 की गुणा 7 में करेंगे 63 63 की गुणा 5 में करेंगे क्या हैगा 315 तो guys हमें यहां से क्या पता चला अगर हम अपने लोजिक में 5 बटे 2 से गुणा करेंगे हमारा right answer निकल के आजाएगा यह logic हम यह logic हम लगाएगे 12 गुणा 4 में तो 5 बटे 2 कर देंगे इसका 2 से कितनी बार 6 बार 6 चोब 24 24 पंजे 120 तो guys इस सवाल का right answer आजाएगा 120 जो बच्चा यहापर B option मार गया उनका correct answer हो गया तो guys इस सवाल में आपको 8 से 10 सेकंड लगनी थी ज़्यादा time नहीं लगना था बस आपको जल्दी से logic को पहचान लेना था ठीक है guys इस सवाल का right answer आजाएगा B option ठीक है guys आगे बढ़ लेते हैं आगे देख लेते हैं क्या बूल आ गया है तो guys जो भी सवाल मुझे बच्चों ने बताए 100% सवाल real मैंने आपको बता दिये है तो guys वीडियो को like करके जरूर जाना अगर आप government exam की तियरी करो reasoning or math को आपको trick से पढ़ाई करने है नीचे channel का लाल color का बटन दबा कर channel को subscribe कर लेंगे guys और bell को all कर लेंगे ताकि सभी trick वाली वीडियो का notification आपको time to time मिलता रहे तो guys इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में अगले shift के लिए आपको good luck thank you so much अगले shift के लिए आपको good luck